Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए बात करने वाले हैं एक सीमेंट सेक्टर के DEBT FREE STOCK की। एक छुपा हुआ स्टॉक मैं इसको कहूंगा, क्योंकि अक्सर जब सीमेंट की बात आती है तो आप लोग जानते हो UltraTech Cement को, ACC को, Ambuja Cement को, श्री सीमेंट को, ये नाम सबसे टॉप पे पॉपुलर नेम्स हैं सीमेंट इंडस्ट्री के। लेकिन आज हम आपको एक हिडन स्टॉक दिखाने वाले हैं और क्यों, क्या रीजन इसके सामने, सारी चीजों की बात करेंगे। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूंगा, आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और प्राइस एक्शन सीखने के लिए आप मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हो ज्वाइन बटन पर क्लिक करके। ये स्टॉक कोई और नहीं, ये है स्टार सीमेंट लिमिटेड। ये स्टॉक आज हमारी नज़रों में क्यों आया, उन सारी चीज़ों को देखेंगे, समझेंगे। और अगर मैं बात करूं तो 5000 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन, पी रेशियो 22 के आसपास है, डेट ना के बराबर का मैं कहूंगा debt in comparison to the market capitalisation. लेकिन इस स्टॉक को जब आप देखोगे तो मैं आपको इसके पीयर ग्रुप के स्टॉक की तरफ जरूर लेके जाऊंगा, क्योंकि सीमेंट इंडस्ट्री की जब बात आती है तो सबसे टॉप का स्टॉक होता है UltraTech cement. Shree cement second number पे है मार्केट कैपिटलाइजेशन अगर देखा जाए, Ambuja Cement, फिर ACC, जेके सीमेंट, न्यूवो को अभी रिसेंटली लिस्ट हुआ है, बिरला कॉर्पोरेशन और स्टार सीमेंट। इस तरीके से बहुत सारी कंपनीज आप बाकी स्टॉक्स को भी अपने एंड पे एनालाइज कर सकते हो और अपने रिस्क अफोर्डेबिलिटी, रिस्क के अकॉर्डिंगली वहां पे अपॉर्चुनिटी ढूंढ सकते हो। अब ये स्टॉक हम आपके लिए क्यों लेके आए, सबसे पहले मैं आपको लेके चलूंगा आपके स्टार सीमेंट की तरफ। और स्टार सीमेंट को हम मंथली, वीकली, डेली के हिसाब से देखेंगे और समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले मैं आपको मंथली चार्ट के ऊपर लेके चलूंगा। आप देख रहे होंगे किस तरीके से इस स्टॉक का जो हाई है वो 150 140 के आसपास का है और गिरावट धीरे धीरे आती रही और गिरावट आने के बाद ये स्टॉक 50 से 60 की रेंज में गया। लेकिन देखिए RSI आपके लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट मैं कहूंगा रोल प्ले करता है। अगर आप RSI को बॉटम पे देखो, मंथली पे ये लेवल देखो, देख रहे हो आप पे, अब RSI का ये प्राइस देखिए क्या दिख रहा है आपको। आपको हो गया यार ये तो रिवर्सल है, दिख रहा है ना आपको RSI ने कैसे रिवर्सल दिया है। चाहे आप यहाँ पे देखो, चाहे आप यहाँ पे देखो, आप कहोगे RSI ये तो रिवर्सल काइंड ऑफ सिचुएशन, देखिए क्या रैली यहाँ पे देखने को मिली। और वही सिचुएशन यहीं तक नहीं रहा, ये RSI पे क्लियरली आप देख रहे होगे कि हायर हाई हायर लो की सीरीज चल रही है। एक करेक्शन, दो करेक्शन, तीन करेक्शन, जो कि प्राइस पे आपको अभी आपको देखने को मिल रहा होगा। प्राइस ऐसी अप डाउन अप डाउन बहुत सारी इसमें मैं कहूंगा आपको विक्स देखने को मिल रही होंगी, शेडोज देखने को मिल रही होंगी। लेकिन अगर आप RSI क्योंकि क्लोजिंग प्राइस के ऊपर कैलकुलेट होता है, तो अगर मैं यहाँ पे मंथली चार्ट पे, मैंने इसके लिए भी आपको बहुत ही सिंपल तरीका बताया है, लाइन चार्ट आप लगा दोगे तो RSI और प्राइस आपको बिल्कुल सिमिलर स्ट्रक्चर दिखाता हुआ देखने को मिलेगा। क्यों? क्योंकि ये क्लोजिंग प्राइस पे है। जो लाइन चार्ट होता है आपका क्लोजिंग प्राइस पे कैलकुलेट होता है, और RSI भी क्लोजिंग प्राइस पे कैलकुलेट होता है उस कैंडल की, और उसी के हिसाब से आप देख रहे हो। आप कहोगे वाओ, मतलब RSI हमको प्राइस का ही बिहेवियर दिखा रहा है। देखिए बिल्कुल RSI, और बहुत सारे लोग RSI को यहाँ पे इस तरीके से क्लोजिंग प्राइस के हिसाब से उसको एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल की तरह लेते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट इंडिकेटर की तरह लेते हैं, जो एक काफी एडवांस लेवल की इंफॉर्मेशन आपके साथ शेयर करता है। अब आप देखिए, लेकिन आज हम आपके लिए क्यों ये लेके आए, क्योंकि ये मंथ में वॉल्यूम भी बढ़ता हुआ दिख रहा है। अभी कैंडल छोटी है, वॉल्यूम बढ़ता हुआ दिख रहा है, और साथ के साथ ये करेक्शन जो कि अभी आपको मैं कहूंगा ये एरिया पार होता हुआ दिखा है क्लोजिंग प्राइस का। तो और सबसे इंपॉर्टेंट बात, ये सुपर मोमेंटम एरिया में प्रवेश कर गया। ऑल्दो मैं कहूंगा ये पहली करेक्शन, दूसरी करेक्शन, तीसरी करेक्शन, ये चौथी करेक्शन रिजॉल्व होते हुए दिख रही है। तो इसीलिए, और RSI 60 से ऊपर जा रहा है, तो एटलीस्ट मैं कहूंगा 140 से 150 का एरिया बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत high POI point of interest यहाँ पे होने वाला है। तो इसीलिए जो टारगेट्स है उनको एकदम ज्यादा नहीं कि आप यहाँ से एक्सपेक्ट करोगे 116 से ये 200 300 पहुंच जाए, धीरे धीरे करके स्मॉल स्मॉल टारगेट्स करके आप चीजों को देख सकते हो। और at the same time the most important part is the risk management. You have to again think before entry, always think from risk management perspective. ये मैं बार बार इसीलिए कहता हूं। आपने देखा होगा रिसेंटली हमने वीडियो क्रिएट किए थे, अगर आपने नहीं देखे तो ऊपर डिस्क्रिप्शन में लिंक भी आपको दे देंगे और ऊपर आई बटन पे जाके आप देख सकते हो मेटल सेक्टर में किस तरीके से ओवर वैल्यूड सिचुएशन में जाने के बाद करेक्शन आई। देखिए बहुत ही जबरदस्त, टाटा स्टील हो, वेदांता ने सबसे पहले इनिशियल सिग्नल दिया था, उसके बाद टाटा स्टील, जिंदल स्टील, सब के सब नीचे गिरे। अब जो एक मैं कहूंगा वहां पे जंप आएगा उसमें बहुत सारे लोग एग्जिट करने की कोशिश करेंगे। उसी तरीके से अभी आप रिसेंटली देखोगे कि तो IT sector बहुत ओवर वैल्यूड में है, जहां पे अच्छे खासे स्टॉक्स 90, 90 और मैं कहूंगा 90, 88, 85 के RSI पे मंथली लेवल पे ट्रेड कर रहे हैं, जो कि काफी रिस्की जोन, काफी डेंजरस जोन आ चुका है फ्रेश इन्वेस्टमेंट के लिए। हाँ, अगर छोटे टाइम फ्रेम वाइज आपको मौके मिल रहे हैं तो आप अपॉर्चुनिटी, क्योंकि वहां पे रिस्क कम है, बट बड़े time frame wise long term perspective से अगर आप सोच रहे हो तो काफी रिस्की एरिया वो हो जाता है। इस चीज को हमेशा ध्यान रखें। जब RSI 85, 90 के एरिया में आता है तो वो हमारे सुपर ट्रेंड को, मैं कहूंगा जो सुपर हमारा यहाँ पे मोमेंटम एरिया है उसको भी क्रॉस कर लेता है, तो वो ओवर बॉट सिचुएशन में पहुंच जाता है। अब मैं आपको लेके चलता हूं इसके वीकली चार्ट को। अब वीकली चार्ट को अगर हम समझने की कोशिश करें तो आप देखिए धीरे धीरे करके यहाँ पे जो मुझे अच्छी चीज लगी वो वॉल्यूम। जब आप वॉल्यूम स्प्रेड एनालिसिस करते हो, VSA volume spread analysis, तो आपको देखने को मिलते हैं ये इंपॉर्टेंट है। तब आप वॉल्यूम का महत्व यानी कि इंपॉर्टेंस समझते हो कि वॉल्यूम का क्या इंपॉर्टेंस है। आप देख सकते हो कि जब फॉल होता है तो फॉल के बाद आपको इस तरीके से कंसोलिडेशन देखने को मिलेगी। अभी रिसेंटली मैंने वीडियो क्रिएट किया था एक वाइकॉफ स्कीमेटिक के ऊपर, अगर आपने वो नहीं देखा तो उसको तसल्ली से देखिए। और डाउन साइड में अपथ्रस्ट, अपथ्रस्ट के बाद रिटेस्ट, रिटेस्ट के बाद SOW और फिर आता है एक और फॉल। देखिए पूरी सावधानी के साथ ये फॉल यहाँ पे आया और उसके बाद रैली हुई और इस तरीके की सिचुएशन। आप अगर मैं जैसे मैंने अभी मंथली में बताया, ये करेक्शन, ये करेक्शन रिजॉल्व होते होते फिलहाल ये इन एरियाज में पहुंचा है। और अगर मैं बात करूं अभी कुछ टाइम पहले जो ये वॉल्यूम बिल्टअप हुआ था, ये बहुत ही खतरनाक वॉल्यूम बिल्टअप हुआ था। बड़े वॉल्यूम के बाद छोटी छोटी करेक्शन। अगर इस पूरे एरिया को मैं देखूं, इस ब्रेकआउट के बाद के पुल बैक के एरिया को मैं देखूं, यानी कि ये जोन, अगर मैं रेक्टेंगल ले लेता हूं थोड़ा सा यहाँ पे ताकि आपको क्लियरली पिक्चर समझ में आए। ये जोन देखिए, इस जोन में आप देखोगे बड़े बड़े वॉल्यूम्स और रेड वॉल्यूम बिल्कुल बहुत ही कम है, यानी कि जो एक डिमांड को दिखा रहा है कि बायर्स एक्टिव है। देखिए बहुत सारे लोग कहते हैं भाई बायर्स बहुत ज़्यादा हैं, सेलर्स बहुत कम है। इसका देखिए जितने भी एक ट्रेड तभी एग्जीक्यूट होगी, there is equal number of buyer and equal number of seller, तब ट्रेड एग्जीक्यूट होती है। लेकिन बायर अगर ज़्यादा पैसा देने को तैयार है इसका मतलब प्राइस ऊपर जाएगा, और सेलर अगर कम पैसा में बेचने को तैयार है तो मतलब प्राइस नीचे आएगा। This is the rule of demand and supply, आपने ये जरूर ध्यान दीजिए। आप देखिए यहाँ पे अभी मैं बात करूं तो सुपर मोमेंटम एरिया में बेस बन रहा है वीकली चार्ट पे, ये देखिए, जो कि मुझे काफी इंप्रेसिव लगा ये बेस बनता हुआ सुपर मोमेंटम एरिया पे जो, और ये आप कहो कि ये एरिया ब्रेकआउट और सुपर मोमेंटम एरिया पे बेस बनना, जो कि आने वाले टाइम पे स्टॉक को मैं ज्यादा एक्सपेक्ट नहीं करूंगा, लेकिन हाँ 140 से 150 की रेंज हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाली है इस स्टॉक के लिए, जो कि स्टार सीमेंट है। विद नेग्लिजिबल रिस्क मैं कहूंगा, इसमें रिस्क मैनेजमेंट आपका बहुत कम यहाँ पे होता है। देखिए आप डेली टाइम फ्रेम पे आते हैं और अंडरस्टैंड करने की कोशिश करते हैं। डेली टाइम फ्रेम पे अगर मैं कैंडल देखूं 13 अगस्त की, 13 अगस्त को एक बड़ा वॉल्यूम और उसके बाद अगर आप देखो कि एक नेग्लिजिबल वॉल्यूम उसके कंपैरिजन में आपको देखने को मिला। आज एक इंप्रेसिव वॉल्यूम जरूर देखने को मिला। तो अगर मैं यहाँ पे बात करूँ कि जो ये एरिया है, now coming on to the rectangle formation again, you can just see what is happening around this. अगर ये एरिया पार होता है तो आपके लिए बड़ा धमाका यहाँ पे देखने को मिल सकता है। एक काइंड ऑफ स्प्रिंग यहाँ पे देखने को मिला, ये काइंड ऑफ रिटेस्ट आपको देखने को मिला, और मैं इसको कहूंगा काइंड ऑफ SOS, यानी कि साइन ऑफ स्ट्रेंथ आपको यहां पे देखने को मिल रहा है। जो अगर धमाका आता है तो फिर बहुत इंपॉर्टेंट होगा। और साइन ऑफ स्ट्रेंथ में आप देख सकते हो यहाँ पे वॉल्यूम बहुत ही खत्म सा देखने को मिल रहा है, बहुत ही शांति, यानी कि तूफान से पहले की शांति देखने को मिल रही है। लेकिन कितनी भी बड़ी शांति क्यों ना हो, कितना भी बड़ा धमाका क्यों ना हो, the main important rule याद रखें, रिस्क मैनेजमेंट चाहे आप 101% भी कॉन्फिडेंट क्यों ना हो, नेवर इग्नोर रिस्क मैनेजमेंट। ये मैं हमेशा कहता हूं और समझाने की कोशिश करता हूं कि रिस्क मैनेजमेंट क्यों इंपॉर्टेंट है। अगर आप तसल्ली, अभी रिसेंटली मैं कहूंगा पिछले 4-5 दिनों में जो बड़ी गिरावट आई, अगर आपने प्रॉफिट बुकिंग, प्रॉफिट लॉक नहीं किया होगा मेटल सेक्टर में खास करके, किस तरीके से प्रॉफिट आपका गया, और अगर आपने फ्रेश पोजीशंस कहीं पे बनाई और रिस्क मैनेज नहीं किया होगा तो कितने जबरदस्त तरीके से गिरावट आई, तो अच्छा खासा लॉस का सामना भी आपको करना पड़ा होगा। तो रिस्क हमेशा आपकी अफोर्डेबिलिटी ब्रैकेट के अंदर होना चाहिए, अफोर्डेबिलिटी और टेक्निकली वो रिस्क होना चाहिए। अदरवाइज मैं कहता हूं कि पोजीशन की साइज को रिड्यूस करें। अगर टेक्निकल रिस्क आपके अफोर्डेबिलिटी ब्रैकेट के अंदर नहीं आता है तो पोजीशन साइज बड़ा मत लें, क्योंकि जिस हिसाब से आप सोचते हो कि नहीं भैया ये स्टॉक तो भागेगा, उसमें रिस्क जब होता है कम तो फिर रिवॉर्ड अच्छा मिल जाए तो मजेदार वाली बात है। ज्यादा रिस्क वाली स्टॉक्स को आप कर सकते हैं अवॉइड। फिलहाल हम वाइंड अप करते हैं स्टॉक को और इस वीडियो को, और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को आप शेयर जरूर कीजिए, लाइक कीजिए और प्राइस एक्शन सीखते रहे। And thank you for watching the video.